प्रदेश में साड़े चार महीने बाद एक सितंबर से नौ से बारवी कक्षा के लिए सरकारी और नीजी स्कूल खुल जाएंगे शिक्षा विभाग ने वो दुद्वार को स्कूल खोलने को लेकर एसोपी जारी कर दी है इसके तहत नवी और ग्यारवी के विध्यारती सुबह साड़े साथ बजे से और दसवी और बारवी के विध्यारतीयों को सुबह आठ बजे से बुलाया गया है इन कक्षाओं में आदे घंटे का अंतर रखा गया ताकि विध्यारती एक साथ इखटा ना हो इसके अलावे विभाग ने पहली बार योग को भी महत हो दिया है इसमें कहा गया कि विद्यारतियों के मानसिक स्वास्त के लिए कक्षा में कुछ मिन्टों के लिए विद्यारतियों से योग क्रिया एक कराई जा सकती है वहीं प्रदेश में एक सितंबर से अब स्कूल खुलेंगे नवी से बारवे तक के स्कूल खुले जाएंगे आपको बतादे लंबे इंतजार के बाद सरकारी और नीजी स्कूल खुलेंगे नवी और ग्यारवी के विद्यारतियों को सुबह साड़े साथ बज़े बुलाया गया है तो वहीं दसवी बारवी के विद्यारती सुबह आठ बज़े स्कूल पहुंचूंगे 51 लाक विद्यारती नवी से बाजी कक्षा तक है शिक्षा विवा की S.O.P. में पहली बार योग को भी महत्व दिया गया है क्लास में योग कराने की सला अभिभाव को दी गई है तो वहीं अभिवाव को कि स्वीकृती के बाद विद्यारती स्कूल पहुंच सकेंगे स्कूल बस की बात करें तो ड्राइवर और कंडक्टर को कम से कम एक डोज वैक्सिनेशन की लगना जरूरी है वहीं स्कूलों में मिड़े मेल अभी नहीं पकाया जाएगा वहीं प्रार्तना सबा और स्कूल में सामोही कायोजन पर रोग रहेगी पहली से आठवी तक के बच्चों के लिए ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी दो यहाई झान होuck प्रावेज में प्रावे एक चा konstते होह sumsवी के गOWN ध कि दूश आब में काया ऑनलाइन है खरसे आब काया कि दित्रतना जारे खrimती में प्रावश से टूचया झाल